Hey guys, welcome to my YouTube channel. और आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं poco m2pro की अनबॉक्सिंग और देखेंगे हम इसके स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स को। और यदि आप इस फ़ोन को लेना चाह रहे हैं मेरे दोस्त, तो आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। और यदि वीडियो आपको पसंद आए तो उसे लाइक शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए करते हैं हम वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों देख सकते हैं ये रहा मोबाइल का बॉक्स और फ्रंट में देख सकते हैं poco m2pro लिखा हुआ है। और साइड में भी आप देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी की ब्रांडिंग की गई है poco m2pro के साथ। और यहाँ पे आप बैक में देखेंगे तो यहाँ पे कुछ कंपनी ने प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन दी है, जैसे कि Qualcomm Snapdragon 720G का प्रोसेसर लगा हुआ है। आपको चार्जर मिलता है एक फास्ट चार्जर 33 वॉट का, फुल एच डी प्लस डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको मिलता है क्वाड कैमरों का सेटअप और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है जो कि अभी हम इस वीडियो में बात करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मोबाइल का जो कलर है वो ग्रीन एंड ग्रीनर दिया हुआ है और यहाँ पे चार जी बी और sixty four G B internal storage वाला ये वेरिएंट है। यहाँ पे लिखा हुआ मेड इन इंडिया। तो चलिए हम बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। तो देख सकते हैं बॉक्स हो चुका है ओपन और मैं इस बॉक्स को निकाल लेता हूं बाहर। और ये देख सकते हैं ये रखा हुआ मोबाइल, मैं भी इसे बाहर निकाल लेता हूं। और ये हो गया मोबाइल। अभी रखता हूं इसे साइड में, देखता हूं बॉक्स में और क्या चीज़ ऐसी प्रोवाइड की गई हैं। और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है एक टाइप सी चार्जिंग केबल देखने को मिलती है और साथ में ही आपको देखने को मिलता है एक फास्ट चार्जर जो कि 33 वॉट का है। और साथ में ही आपको इस बॉक्स में देखने को मिलता है एक सिम टूल एजेक्टर और यहाँ पर आपको कुछ यूज़र गाइड देखने को मिल जाते हैं पोको की तरफ से। और ये आपको मिल जाता है एक प्लास्टिक केस कवर। तो चलिए हम बात करते हैं अपने मोबाइल के बारे में और मोबाइल को निकाल लेते हैं पॉलीथीन से बाहर। और देख सकते हैं ये रहा मोबाइल। और फ्रंट में आप देख सकते हैं पंच होल डिस्प्ले देखने को आपको मिल जाता है। बैक में यदि हम बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है पोको की ब्रांडिंग और चार कैमरों का सेटअप दिया हुआ है, 48 मेगापिक्सल लिखा हुआ है और एलईडी फ्लैश दिया हुआ है। साइड में यदि हम देखें तो आपको मिलता है फिंगरप्रिंट सेंसर जो कि एक पावर ऑन ऑफ बटन की तरह भी काम करता है। और यहाँ पर आपको मिलता है वॉल्यूम अप डाउन का बटन। इस नीचे तरफ देखें यहाँ पर आपको तो मिलता है आपको थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक और यहाँ पर देखने को मिल जाता है यूएसबी टाइप सी के चार्जिंग पोर्ट और माइक्रोफोन देखने को मिलता है, स्पीकर ग्रिल देखने को मिलता है। इस साइड यदि आप देखें तो यहाँ पर आपको मिल जाता है सिम ट्रे का ऑप्शन। कर लेते हैं इस सिम ट्रे को ओपन और देखते हैं ये हाइब्रिड सिम स्लॉट है या फिर डेडिकेटेड सिम स्लॉट है। तो हम इसे ओपन करते हैं।
और ये देख सकते हैं मेरे दोस्त, यहाँ पर आपको मिलता है एक डेडिकेट सिम स्लॉट, मतलब आप अपनी दो सिम के साथ एक माइक्रो एसडी कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसे लगा देता हूँ वापस। तो चलिए हम बात करते हैं मोबाइल के कलर की। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मोबाइल का जो कलर है वो ग्रीन एंड ग्रीनर है। और आप ऊपर तरफ देखेंगे तो जो कलर है वो थोड़ा प्लेन में दिया हुआ है और नीचे तरफ आप देखेंगे तो कलर में आपको थोड़ा सा लाइंस देखने को मिलती है, हैचिंग लाइंस टाइप की दिखाई देती है, ये इसकी डिज़ाइन है। और यदि हम बात करें इसके वेट की तो ये थोड़ा सा हैवी वेट है, मतलब आप मान सकते हैं इसका 209 ग्राम इसका वेट दिया हुआ है। बात करते हैं मोबाइल के डिस्प्ले की और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एक 6.6 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले और जिसका रेजोल्यूशन जो है वो कि ten eighty into twenty four hundred pixels दिया हुआ है। अच्छी बात यह है कि एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और बात करें ब्राइटनेस की तो यहाँ पर आपको 480 का निट्स देखने को मिलता है, तो ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है आपको। डिस्प्ले में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। बैक में और फ्रंट में आपको ग्लास देखने को मिल जाता है और साथ ही में यहाँ पर आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलता है। बात करें चिपसेट की तो यहाँ पर आपको मिलता है एट एन एम का चिपसेट और आपको मिलता है स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी का प्रोसेसर और आपको जीपीयू देखने को मिल जाता है एड्रीनो 618। तो 720G का जो प्रोसेसर है ये काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, एक गेमिंग प्रोसेसर है, तो आप हैवी गेम जैसे पबजी और कॉल ऑफ ड्यूटी आराम से खेल सकते हैं विदाउट एनी लैग। और यदि हम बात करें एंड्रॉयड वर्जन की तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 10 मिलता है आउट ऑफ द बॉक्स और मी आई यू आई का वर्जन 12 देखने को आपको मिलता है। यहाँ पर आपको स्टोरेज का टाइप देखने को मिलता है यू एफ एस 2.1 और फ़ोन जो है वो सिक्स जी बी रैम और sixty four G B internal storage के साथ, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ और फोर जी बी रैम और sixty four G B internal storage के साथ आता है। ये phone four G B RAM और sixty four G B internal storage वाला वेरिएंट वाला फ़ोन है। और अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है एक डेडिकेट सिम स्लॉट, तो आप यहाँ पर अपने स्टोरेज को एक्सपेंड भी कर सकते हैं अप टू five hundred twelve G B तक। बैक में आपको मिलता है चार कैमरे का सेटअप और मेन कैमरा आपको देखने को मिलता है 48 मेगापिक्सल का, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग कैमरा देखने को मिलता है। फ्रंट में आपको देखने को मिलता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो चलिए हम कर लेते हैं कैमरे को ओपन और यहाँ पर आप देख सकते हैं डिफरेंट टाइप के ऑप्शंस दिए हुए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं फ्लैश का ऑप्शन देखने को मिलता है, एच डी आर का ऑप्शन मिलता है, ए आई का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ए आई कैमरा। और यहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप के फिल्टर्स भी देखने को मिल जाते हैं। आप ब्यूटी या फिर अलग अलग फिल्टर्स यूज़ कर सकते हैं। साथ में आपको यहाँ पर गूगल लेंस और कुछ सेटिंग्स में भी जाके आप ऑप्शंस देख सकते हैं, जैसे आप किस रेशियो में पिक लेना चाहते हैं उस रेशियो को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। साथ में आपको टाइमर भी देखने को मिल जाते हैं कि थ्री एक्स, फाइव एक्स और टेन एक्स तक, तक आप सेकंड तक आप टाइमर को सेट, सेट कर सकते हैं। साथ में आपको कुछ और सेटिंग भी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप फोटो ऑप्शन में देख सकते हैं कि वन एक्स और टू एक्स और जीरो पॉइंट सिक्स एक्स तक की जूमिंग आपको देखने को मिलती है। अब यदि हम बात करें वीडियो में तो वीडियो में आप देख सकते हैं यहाँ पे भी आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। फ्लैश, यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप के फिल्टर्स मिल जाते हैं कि आप इन फिल्टर्स का यूज़ करके वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। साथ में आप देख सकते हैं कि वीडियो को आप सेवन ट्वेंटी पे और एच डी पे, फुल एच डी पे और फोर के पे आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फोर के पे वीडियो को आप रिकॉर्ड करेंगे तो थर्टी एफ पी एस पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। फुल एच डी पे वीडियो को रिकॉर्ड करेंगे थर्टी एफ पी एस और सिक्सटी एफ पी एस पे, और एच डी वीडियो आप रिकॉर्ड कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस पे। कुछ सेटिंग्स आपको और देखने को इसमें मिल जाती है। साथ में ही आपको वीडियो में वन एक्स और टू एक्स और जीरो पॉइंट सिक्स एक्स तक की जूमिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है प्रो मोड, और प्रो मोड में भी आपको डिफरेंट टाइप के ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि 48 मेगापिक्सल का एक आपको कैमरा देखने को मिलता है अल्ट्रा एच डी, और यहाँ पर डिफरेंट टाइप के आपको फिल्टर्स भी देखने को मिल जाते हैं और भी बहुत सारी सेटिंग्स देखने को मिलती है। यहाँ पे साथ में आपको देखने को मिलता है पोर्ट्रेट मोड भी, और पोर्ट्रेट मोड में आप देख सकते हैं ए आई का आप एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, डिफरेंट टाइप की सेटिंग्स आपको देखने को मिल जाती है और इनमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। मोर ऑप्शंस में भी आप देख सकते हैं डिफरेंट टाइप के आपको मोड्स दिए हुए हैं, जैसे कि नाइट और 48 मेगापिक्सल का एक मोड दिया हुआ है। यहाँ पे शॉर्ट वीडियो का एक ऑप्शन है, पैनोरमा, डॉक्यूमेंट और स्लो मोशन और टाइम लैप्स और ए आई वाटर मार्क्स का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यदि हम बात करें फ्रंट कैमरे की तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, और यहाँ पर आपको अगर आप फ्रंट कैमरे से वीडियो को रिकॉर्डिंग करते हैं तो आप फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस और वन ट्वेंटी एफ पी एस पे। साथ में आपको फ्रंट कैमरे में भी नाइट मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको फ्रंट कैमरे में ई I S का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है, लेकिन आपको बैक कैमरे में ई I S का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो ये रहे डिफरेंट टाइप के ऑप्शंस जो कि आपको कैमरे में देखने को मिल जाते हैं, और मैंने इस मोबाइल से कुछ पिक क्लिक की हैं जो कि आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगी। तो चलिए हम बात करते हैं सेंसर की। तो इस मोबाइल में आपको डिफरेंट टाइप के सेंसर देखने को मिल जाते हैं। और रही फिंगरप्रिंट सेंसर की बात, तो यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है साइड माउंटेड, और जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करता है। और साथ में आपको मिलता है फेस अनलॉक का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको P two I splash proof technology देखने को मिलती है, जो कि इस मोबाइल को वाटर रेजिस्टेंस बनाती है। 3.5 एम एम का जैक देखने को आपको मिल जाता है, वाईफाई डायरेक्ट, और यहाँ पर आपको कैमरा टू एपीआई का सपोर्ट देखने को मिलता है, जिससे आप इस फोन में गूगल कैमरे को इंस्टॉल कर सकते हैं। साथ में आपको ब्लूटूथ का वर्जन 5 देखने को मिलता है। और यहाँ पर आपको मी you आई 12 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जिससे आपको यहाँ पर डिफरेंट टाइप के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे रीडिंग मोड हो गया, डार्क मोड हो गया, डी एन डी हो गया। बैटरी सेवर के साथ साथ आपको यहाँ पर एक अल्ट्रा बैटरी सेवर का ऑप्शन भी देखने को मिलता है, कास्ट हो गया, और मी आई शेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, विंडोज़ फ्लोटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर डिफरेंट टाइप के ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं इस फोन की बैटरी की। तो यहाँ पर आपको मिलती है फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, और साथ में आपको मिलता है एक फास्ट चार्जर जो कि 33 वाट का है। और यहाँ पर आपको मिल जाती है चार्जिंग पोर्ट जो मिलता है वो आपको यूएसबी टाइप सी के साथ देखने को मिल जाता है। और अगर हम बात करें इस मोबाइल के कलर की तो ये मोबाइल आपको तीन कलर में देखने को मिल जाता है। और ये रही इस मोबाइल के बारे में जानकारियाँ। और यदि आप इस मोबाइल को लेना चाहते हैं तो मैं आपको इस मोबाइल की कुछ अच्छाइयाँ बता दूं। यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एक अच्छा प्रोसेसर, सेवन ट्वेंटी जी का प्रोसेसर, और आप डिफरेंट टाइप के ऐप्स और डिफरेंट टाइप के गेम्स आप इस प्रोसेसर में रन कर सकते हैं विदाउट एनी लैग। और साथ में आपको देखने को मिलता है एक अच्छा कैमरा, और साथ में आपको मिल जाता है बैटरी बैकअप जो कि काफ़ी अच्छा है। तो ये फ़ोन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और यदि वीडियो आपको पसंद आया तो उसे लाइक शेयर जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए विद बेल आइकन। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।